डियर स्टूडेंट्स, 70वीं BPSC के लिए अभी तक वैकेंसी नहीं आई है, लेकिन ये वैकेंसी कभी भी किसी भी दिन किसी भी क्षण घोषित हो सकती है। इसका नोटिफिकेशन आ सकता है, भले नोटिफिकेशन ना आया हो, एग्जामिनेशन का डेट घोषित है, 17 नवंबर को यह आयोजित होगा, जिसके लिए आपके पास रफली 50 दिन है। अच्छा, इस एग्जामिनेशन को तो हर हाल में निकालना है, इसे जाने नहीं देना है। और हमारी छात्राएं भी इस एग्जामिनेशन के लिए डूब कर तैयारी कीजिए, अपना समय निकालिए। सीटें जितनी हैं अभी तक की सबसे अधिक होंगी, संभावनाएं बन रही हैं, और तब एक सीट एकदम से कंफर्म होना चाहिए। आज से हम आपको एक ऐसा उपाय बता रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं सर उपाय बताइए, 22 घंटे 24 घंटे पढ़ेंगे, तो आपको हम एक ऐसा ही उपाय बता रहे हैं। हमें यह मत कहिएगा कि सर हमारे पास समय नहीं है, और तब आपका रिजल्ट कंफर्म हम कर रहे हैं, कंफर्म कर रहे हैं। पॉइंट टू बी नोटेड, क्योंकि इतने महीनों में आपने जो कुछ भी पढ़ा, बहुत अच्छा पढ़ा होगा, अच्छा प्रयास किया होगा, अब उसमें कंसोलिडेशन का काम करना है। और ये कैसे होगा? आप में से बहुत सारे लोग प्रैक्टिस सेट्स बना रहे होंगे और देख रहे होंगे कि बहुत सारे लोग 60, 70, 65, 75 आ रहा होगा, 90 प्लस या 100 टच नहीं कर रहा होगा। चलिए हम टच कराते हैं। आज से हमारी बातों को अक्षरशः दिल में बैठा लीजिए और इसका पालन कीजिए। ये हमारा यूएसपी है। लास्ट मोमेंट में हम सदैव ये प्रयास करते हैं कि आपने जो कुछ भी पढ़ा, साल भर पढ़ा या 2 महीने में ही पढ़ा या पिछले कुछ दिनों से तैयारियों में लगे, अब इस तैयारी को उस स्तर पर ले जाइए जहां पर परमुटेशन कॉम्बिनेशन चलता है, जहां पर स्मार्ट स्टडी होती है, जहां पर यह पता चलता है कि कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं, कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं, कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिससे प्रश्न आते ही आते हैं। तो हम आपको आज से ऐसा ही कॉर्नर, ऐसा ही टॉपिक, ऐसा ही एग्जाम फ्रेंडली चैप्टर बताने जा रहे हैं। 30 चैप्टर्स आपको हम बता रहे हैं, 30 टॉपिक्स, डेली एक टॉपिक आएगा, अद्भुत होगा। आप इसे कर कर देखिए। मेरा वादा है कि आपके 20 से 30 क्वेश्चंस आपके अपने स्ट्रेंथ पर 20 से 30 क्वेश्चंस आपके बढ़ जाएंगे। और जब हम 20 से 30 कह रहे हैं तो ये 25 से 35 भी हो सकता है। और वो है डेली एक टॉपिक हम लेकर आएंगे, डेली एक टॉपिक जो आप पढ़ रहे हैं, जैसे भी पढ़ रहे हैं, जितना भी पढ़ा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात है, पढ़िए, रिवाइज कीजिए, जो कुछ भी पढ़ा है, जिसे भी फॉलो कर रहे हैं कीजिए, जैसे भी कर रहे हैं कीजिए। बस हमारी एक बात को दिल में गांठ बांध लीजिए जो आपके रिजल्ट को अर्श से फर्श तक पहुंचा देगा। डेली एक टॉपिक, बस इसे करना है, इस एक को कीजिए, आपको हम एकदम जंप करा देंगे। और वो स्टार्ट हो रहा है अभी से 24 घंटे के लिए, आज से 30 टॉपिक्स हम देंगे आपको। पहला टॉपिक इकोनॉमी का, आर्थिक सर्वेक्षण और बजट। फिर से सुनिए, आर्थिक सर्वेक्षण और बजट, राष्ट्रीय नेशनल आर्थिक सर्वेक्षण और बजट, और साथ ही राज्य का, बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण और बजट, ये आपको करना है। हम एकदम आसान उपाय बता रहे हैं, घबराइए नहीं। और इससे एक क्वेश्चन नहीं, हम तो केवल एक क्वेश्चन का आपको वादा कर रहे हैं कि हम जिम्मेदारी ले रहे हैं केवल एक क्वेश्चन का, लेकिन हमने कहा कि जितना हम कहेंगे उससे अधिक होगा। अब ये आर्थिक सर्वेक्षण और बजट आप कैसे करेंगे, हम आपको सोर्सेज बताते चलेंगे। आपको डेली करना है, डेली एक क्वेश्चन राष्ट्रीय आर्थिक सर्वेक्षण से, इकोनॉमिक सर्वे से, एक क्वेश्चन नेशनल बजट से और एक क्वेश्चन आर्थिक सर्वेक्षण बिहार से और बिहार के बजट से। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 का होगा और बजट 2024-25 का होगा। इससे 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 नोट कर लीजिए, अपनी कॉपी एक बना लीजिए। आपको डेली एक क्वेश्चन, केवल एक पॉइंट, एक क्वेश्चन तैयार करना है। लाइक राजकोषीय घाटा क्या था, या आम बजट में सर्वाधिक व्यय किस क्षेत्र में हुआ, कहां से आमदनी होती है सर्वाधिक, कहां सबसे अधिक खर्च होता है, plan expenditure, non plan expenditure, रक्षा क्षेत्र में, सेवा क्षेत्र में, सब कुछ कीजिए। बस एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन डेली आपको नोट करना है। बजट 24-25 का आम बजट, एक क्वेश्चन आपको लिखना है अपनी कॉपी में। बिहार का आइए, एक क्वेश्चन नोट करना है, आर्थिक सर्वेक्षण, एक क्वेश्चन बिहार का बजट। चार क्वेश्चंस डेली आपको लिखना है 30 दिनों तक अपनी कॉपी में। हमें फॉलो करके देखिए और देखिए आपका रिजल्ट कैसे पक्का होता है, कैसे अगर अधूरा लग रहा है, कैसे कंफ्यूजन हो रहा है, कैसे पढ़ने में मन नहीं लग रहा है। हम 30 दिन आपको घोड़ा बना देंगे, घोड़ा दौड़ा देंगे पहाड़ों पर, शिखरों पर, एवरेस्ट पर, और आपका रिजल्ट पक्का होगा, निश्चित होगा। मेहनती तो आप सभी हैं, लेकिन कई बार दिशा का पता नहीं चलता कि हमारी दिशा किस ओर जा रही है, हम चौराहे पे खड़े हैं, किस दिशा में जाएं, दाएं बाएं, सीधे, उत्तर दक्षिण, वही दिशा हम आपको बता रहे हैं। अब 30 दिनों के लिए हमारी ओर से एक दिशा बना लीजिए। जो भी आप कर रहे हैं आप कीजिए, हम आपको एकदम छोड़ देते हैं, जिसे भी आप फॉलो कर रहे हैं या कर रही हैं। हमारी छात्राएं भी सुनिए, आपको भी करना है, गृहिणियां भी सुनिए, आपको भी करना है। हमें फॉलो कर लीजिए, आपका जंप करेगा स्कोर। अगर 60-65 हो रहा है, 90 प्लस चला जाएगा 30 दिनों के बाद। तो पहला टॉपिक आपको मिल गया आज का आर्थिक सर्वेक्षण। अब आइए सोर्सेज हम आपको बताते हैं कि ये कहां से आप करेंगे। अगर कहीं पर सोर्स नहीं है, बुक नहीं है, कोई भी सोर्स आपके पास नहीं है, ऑनलाइन जाइए, यूट्यूब पकड़िए, लेकिन ये काम आपको करना है। देखिए इस मंथ का सितंबर का जो प्रतियोगिता दर्पण आया उसमें बहुत अच्छा आर्थिक सर्वेक्षण और बजट दिया हुआ है, देख लीजिए। इसी में इतने सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, इतने पॉइंट्स मिल जाएंगे कि यही आपकी कॉपी को भर देगा। दूसरा ये देखिए घटना चक्र का समसामयिकी, ये तो पूरा हेडलाइन ही है। जितने भी मैगजीन्स हैं मार्केट में आपने देखा होगा बजट आर्थिक सर्वेक्षण से भरे पड़े हैं। बिहार के लिए एसपीडी का बिहार ले लीजिए, उससे आप कर सकते हैं, या दृष्टि का आता है, या एडुटेरिया का आता है, जिसका भी हो संभव हो, किरण का आता है, लीजिए। लेकिन इकोनॉमिक सर्वे और बिहार का बजट भी कीजिए, एक एक क्वेश्चन करना है। आई बात समझ में? कितना अच्छा है आपके लिए। आप मेहनती हैं, दिन रात लगे हैं, लाइब्रेरीज में पड़े हुए हैं, खा नहीं रहे हैं, और ये कितने दिन करना है? अभी कीजिए ना केवल 50 दिन, उसके बाद जैसे ही आपको ये फील होगा कि आप रिजल्ट में आ रहे हैं या आ रही हैं, मेंस के लिए आपको ऊर्जा, एनर्जी स्वयं कंजर्व होता जाएगा। आपके शरीर में इतनी ऊर्जा आ जाएगी कि मेंस की तैयारी भी होगी, और उसका भी हम उपाय बताएंगे। अभी इतना कीजिए, पीटी कंफर्म कीजिए, चूंकि पीटी में रिजल्ट सिर्फ 2% है, सिर्फ 2%।
तो आज का पॉइंट क्या हो गया? आर्थिक सर्वेक्षण और बजट बिहार का और नेशनल, और ये 30 दिन आपको करना है। पॉइंट टू बी नोटेड, 30 दिन आपको करना है, डेली चार क्वेश्चंस, चार पॉइंट्स बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बिहार और नेशनल का, यानी चार क्वेश्चंस कॉपी में नोट करना है। देखिए आपका कैसे रिजल्ट नहीं होता है, हम देखेंगे कैसे नहीं होता है। कल एक और टॉपिक की बात करेंगे और रिसोर्सेज भी आपको हम बताएंगे कि ये सब कहां मिलेगा, कैसे आप करेंगे। बिल्कुल पॉजिटिव रहिए, इस बार एक सीट छीन लेना है, क्योंकि हमें नौकरी चाहिए, अच्छी नौकरी चाहिए, हम ऑफिसर बनना चाहते हैं। बहुत बेरोजगारी का दंश झेल चुके हैं। अब गाड़ियों में बैठेंगे, हवाओं में उड़ेंगे, सरकारी योजनाओं को लागू करेंगे, देश, राज्य, गांव, समाज, अपने घर, परिवार, सबका मान सम्मान बढ़ाएंगे, अपनी क्षमताओं को प्रदर्शित करेंगे। बहुत सारी शुभकामनाएं, best of luck, take care.